नमश्कार जोतिस और वास्तू के चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंट्स विवा के बारे में असे वीडियो के अंदर हम बात करेंगे विवा योग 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 योथियों का अगर विवा नहीं हो पारहा है उनके उम्र विवा की हो गई है और विवा के लिए उच्चत वर या वदू नहीं मिल पारी है तो उनके लिए ये वीटियो है के ही बार फ्रेंट्स ऐसा होता है कि विवा में विलम होता रहता है घर में भी कोई घुमिकान बनती है और जिस भी लड़के या लड़की से हम विवा करना चाहते हैं उससे हम करीने पाते हैं ने उसको बोल पाते हैं ने वो हमें बोल पाता है तो अपने मन के इसाब से विवा अगर आप करना चाहते हैं और आपका ज़ादा पूजा पार्ट करने में विश्वास नहीं है और आप के पास टाइम भी नहीं है पूजा पार्ट करने के लिए आपके कुंडली में कहीं भी राउ, केतू, शनी, मंगल कहीं भी बैटे हो कितने भी बुरी इस्थिति में बैटे हो कितने भी कुंडली विवा के इसाब से खराब हो मात्र इस एक उपाय करने से सारे गिरह का दोश समापत हो जाएगा आप कुछ भी मत करिए मनचाहत जीवन साती प्राप्त करने के लिए सिर्फ आप पीपल के इसमें ये सारे समगरी डालनी है जलका पात्र लीजिए और पात्र के अंदर आप घर का ही पानी लीजिए उस पानी के अंदर आप डालिए थोड़ी सी हल्दी थोड़ी से काले तिल थोड़ा सा गुड़ थोड़ा सा कच्चा दूद और इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डा तो आप सिर्फ गुड़ डालिए काले तिल कच्चा दूद हल्दी और गुड़ यह चीजे डाल करके आप मंदिर में जाए क्यांकि मंदिर में ही पीपल का पेड़ होता है तो पीपल के पेड़ के आपको पूजा करनी है इस पूजा में फ्रेंड्स एक बात का ध्यान कि आपको एक सर्सों का तेल का दीपक भी जलाना है तो आप सर्सों का तेल का दीपक भी तयार कर लेजिए ध्यान देने योग्ये बात यह है कि पीपल की पूजा आपको शनिवार और अमाश्या को करनी है और रविवार को भूल कर भी पीपल के पेड़ के पास नहीं जाना तो आप इस पूजा को सोमबार से लेके शनिवार तक कर सकते हैं और अमावश्या को कर सकते हैं अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप शनिवार और अमावश्या को इस पूजा को कर सकते हैं बस रविवार को ये पूजा आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, नहीं तो सारे किरे कराये पे पानी फिर जाएगा, रविवार को आप जितना हो सके, पीपल से दूरी बना कर रखें, नहीं उसके चाया में जाएं, नहीं उसके पास में जाएं, नहीं उसके जल चड़ाएं, बिल्कुल बड़ेत है रवीबार को पीपल की पूजा करना तो फ्रेंड्स आप जल लेंगे तो आपके पीपल की पूजा से कैसे जिरेशांत होंगे विवा के जो भी बुरे कुंडली में कितने बुरे बैटे हो मंगल बैठा हो, राओ बैठा हो, शनी बैठा हो कि तू बैठाओ कुछ भी कितने भी बुरे हो इस उपाय को करने मात्र से आपका विवा की सारी बादाई दूर होईगी और बहुत ही अच्छा प्यारा जिवन साती आपको मिलेगा अब जल चड़ाने से आपका चंद्रमान उकूल होएगा तो आपकी मनेस्तिती और सामने वाला जो भी जिवन साती मिलेगा उसके मनेस्तिती बहुत ही अच्छी रही यानि कि आपके विचार मिलेंगे और आप जल के अंदर हल्दी मिलाते हैं तो आपको विवाई सुक मिलेगा और विवा के बाद संतान का सुक भी उत्तम मिलेगा गुड चड़ाने से फ्रेंड्स अगर कुंडली में मंगल खराब है तो वो ठीक हो जाएगा काले तिल चड़ाने से शनी अगर बैठा है कुंडली में वेकार इस्तिती में और विवाई में विलंब कर रहा है क्योंकि शनी बहुत दीरे चलता है और विवाई में बहुत ही डिले कर देता है बहुत ही देरी से विवाई कराता है तो काले तिल चड़ाने से शनी का दोश आपका समापत हो जाएगा शक्कर चड़ाने से भी शुक्र ग्रह अनुकूल होता है तो इतने सारे ग्रह आपके मात्र पीपल की पूजा से ठीक हो जाएंगे तो आप ये उपाय किजिए आप इस एक पातर में जल, हल्दी, तिल, गुड और काले तिल ये डालके पीपल के ब्रक्ष के नीचे जाएं शनीवार को भी जा सकते हैं और अमवश्या को भी जितने जादा आप पीपल की पूजा करेंगे उत्ते ही जल्दी आपके विवा की बादा दूर हो जाएगे तो पीपल के पेड़ को प्रणाम करें और उसमें ये मिश्रित जल आप अर्पित करें उसके बाद उसकी साथ प्रक्रिमा करें ओम नमो नारायना मंतर का जाप करते हैं साथ प्रक्रिमा करें साथ प्रक्रिमा करने से विवा की सारी परिशानिया दूर हो जाती है, सारी दिक्कते दूर हो जाती है और सबी लोगों का विवार सकारात्मक हो जाता है, तो प्रक्रिमा अवश्य करें, उसके बाद पीपल की साथ प्रक्रिमा करके वापस उससे स्थान पर आ जाएं और गील और हनुमान जी को ओम हनुमते नमे बोलके हनुमान जी को नमस्कार करें और ओम क्रेशनाई नमे ओम महलचमी नमे इन चार देवी देवताओं को आप प्रणाम करें उसके बाद फ्रेंड्स एक बात ध्यान रखिए पीपल के पूजा करने के बाद वहां पे अगर मंदिर है त क्योंकि पीपल के पूजा करके सिधे घर्णी आना चीए मंदिर में भी जाना चीए और मंदिर में देवताओं को परणाम करें अंदर जाएं संबवने हो तो बाहर से भी नमस्कार करें उसके बाद आप जो तेल का दीपक है वो आप पीपल में चड़ाए पीपल में पार्ट में अपना टाइम दे पाएं तो आप एक ही बार में यह दोनों पाए कर लीजिए अगर आपके पस टाइम है तो आप सुबह चल चड़ाए और शाम को दिपक लगाए और अगर आपके पास बिल्कुल यह टाइम नहीं है आपको सुबह ओफिस के लिए तैयार होना और जहां भी आपको पिपल का पेड मिले और आफिस के पास रस्ते में कहीं भी मिले तो आप यह कर लीजिए दिपक के लिए भी आप एक टिफिन के अंदर बत्तियां रख सकते हैं और वहां पे दिपक भी लगा सकते हैं अगर दिपक की वेबस्ता नहीं हो तो कोई बात न आप परेशान नहीं हो पर आप यह जल तो परापर चड़ाइए फ्रेंड्स यह इतना कारगर उपाए है कि शादी की रुकावटें जितनी भी होती है नहीं वो सारी दूर होती है और बहुत ही अच्छा विवा होता मन के हिसाब से और रुकावटें दूर होने के बास सिग विवा हो जाता है क्योंकि इससे सारे ही गिरेश जो आपके कुणली में कितने भी खराब हो सब अनुकूल हो जाते हैं एक दम से आपको अलगल उपाय करने की ज़रती नहीं है नहीं आपको कोई मंत्रों का जाप करना है कुछ भी नहीं करना है नहीं बड़े-बड़े अनुसार और फिर चमतकरिक परणाम देखिए वीडियो में आप लिखके बताईए कि आपको वीडियो कैसा लगा और आपको विभा की बांदा है शिक्रुदूर हो तो इस वीडियो के अंदर आप ओम नमशिवाय जरूर लिखिए तो इस वीडियो को फ्रेंड्स ज्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि जो भी लोग ग्रहों की परिशानियों से पीडित हैं कि कहीं गुरू खराब है शनी खराब है राओ खराब है कि तु है मंगल है यह सारे ग्रह एक ही पूजा से स्चान्त हो जाते हैं और वह भी बहुत ही आसान पूजा है एक से डेड़ महा के अंदर अंदर विवा की भूमिका बन जाती है सगाई समारों तक हो जाते हैं इतना चमतकारी की उपाय है मातरी सुपाय को करिए और अपने जीवन को सफल बनाइए आपका वेवाई जीवन सुप में हो इसी शुप कामनावों के साथ नमस्कार वीडियो को लाइक सबस्क्राइब की जीजिए नियवाद